ये मक्खन, दूध, दही, लस्सी तो है हम haryana के लोगों की पहचान, और चाहे कोई कितना ही मना करे एक रोटी एक्स्ट्रा तो हम खिला ही देते हैं। Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं पारुल और आज हम बना रहे हैं हमारा हरियाणवी नाश्ता। हम haryana के लोग चाहे दुनिया के किसी भी कोने में रहे पर अपने खाने को नहीं भूलते। तो चलिए आज हमारे साथ देखिए हमारा ठेठ देसी हरियाणवी नाश्ता। रोटियां बनाने के लिए मैं यहाँ पर सबसे पहले आटा लगा रही हूँ और यहाँ पर चल रही है बच्चों की मस्ती। और ये देखिए इन्होंने मस्ती मस्ती में सीधी कैमरे में टक्कर मार दी। मैं आटा लगाती हूँ, इतने बच्चों का यहाँ पर थोड़ी देर फ़ोटोशूट चल रहा है। ये हमारा आटा भी लग गया यहाँ पर।
भाई आज ना छोले की रोटी बनी है, मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है, तू खाएगा मक्खन के साथ?
अब मैं यहाँ पर चटनी बना रही हूँ। मैं बना रही हूँ यहाँ पर लहसुन और लाल मिर्च की चटनी। लाल मिर्च को मैंने एक घंटे पानी में भिगो दिया था। भीगी हुई मिर्चें आसानी से पिस जाती है। और इस चटनी में मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डालूँगी। मैं यहाँ पर नमक डालूँगी। नमक डालने से और भी आसानी से पिस जाती है और मैं बस एक चम्मच इसमें दही मिला दूँगी। और ये हमारी चटनी बहुत टेस्टी बनती है। और ये देखिए हमारी चटनी बन गई है और इसको मैं निकाल ली हूँ। अब चटनी तो बन गई, अब हम अपनी रोटियाँ और बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने चूल्हे में आग जला ली है। अब मैं रोटियाँ बेल लूँगी अपनी। हमारे घर में तो चूल्हे पे बनी रोटियाँ सबको पसंद आती है और जब भी हमारा मन करता है हम लोग यहाँ छत पे आके चूल्हे पे रोटियाँ बना लेते हैं। यहाँ पे मेरा तवा भी गर्म है, मैं इस पे रोटी डाल दूँगी। ये चूल्हे पे बनी हुई रोटियाँ हर किसी को पसंद आती है और चूल्हे की रोटियाँ ठंडी भी खाने में अच्छी लगती है। और खाना पीना मस्त रहना यही है हम haryana के लोगों की पहचान। तो यहाँ पर देखिए मेरी रोटी भी अच्छे से फूल गई है। अब मैं अपनी रोटी को बाहर निकाल लूँगी और इस पर जो भी राख लगी हुई है उसे कपड़े से साफ़ कर दूँगी। और अब हम अपनी थाली लगाते हैं। ये है लहसुन और लाल मिर्च की चटनी जो अभी हमने बनाई है, और ये है हमारा प्याज का सलाद, और ये है हमारी ठंडी ठंडी लस्सी। ये हमारी चूल्हे पे बनी रोटी और ये घर का बना हुआ मक्खन। कुछ चीज़ें हमारी थाली में ज़रूर बदल जाती है, जैसे चटनी की जगह कभी सब्जी हो जाती है तो कभी सलाद की जगह हरी मिर्चें, पर जो चीज़ें कभी नहीं बदलती वो है ये हमारा मक्खन और लस्सी। haryana के लोगों की पहचान है ये मक्खन और लस्सी। तो वो कहते हैं ना, दूध दही का खाना ऐसा है मेरा haryana. तो ये मक्खन और लस्सी हमें बहुत पसंद होती है और हम इसे बहुत इंजॉय करते हैं।
और गरम गरम चूल्हे से निकल के रोटी जब सीधी प्लेट में आती है तो खाने वाले को भी बहुत मज़ा आता है। और यहाँ पर ये लोग खाने को एंजॉय कर रहे हैं। मेरी बेटी भी नीचे रोटी नहीं खाती, पर छत पे आती है तो अच्छे से रोटी खा लेती है। उसको भी चूल्हे की रोटियाँ बहुत पसंद आती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो ये है हमारा ठेठ देसी हरियाणवी नाश्ता। ये हमें खाने में बहुत अच्छा लगता है और हम इसे बहुत एंजॉय करते हैं। आप भी एक बार इस खाने को ज़रूर ट्राई करना, आप लोगों को भी ये बहुत पसंद आएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।